जम्मू कश्मीर का बजट आया है और इससे पहले उम्मीद की किरण तब जागी थी जब देश का बजट आया था, लेकिन आज जम्मू कश्मीर का बजट आया है। बहुत से लोग उम्मीद कर रहे थे कि कुछ ना कुछ खास जो है उनके क्षेत्र के लिए होने वाला है। हमारे साथ पूर्व उप मुख्यमंत्री कविंदर जी हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि भाजपा से ताल्लुक़ रखते हैं और केंद्र में भाजपा की सरकार है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने ये बजट पेश किया है, किस प्रकार से देखते हैं और क्या जम्मू कश्मीर का भविष्य इसी से उज्जवल होगा या इस पर भी विपक्ष जो है कटाक्ष करने वाला है। कविंदर जी, सबसे पहले क्या लगता क्या है कि जो देश का बजट था और उसके बाद अब ये वाला बजट किस प्रकार देखते हैं?
देखो, जम्मू कश्मीर के बजट पर पूरे जम्मू कश्मीर के युवाओं की, हर क्षेत्र के लोगों की नज़रें हैं।
जी।
और जिस प्रकार से कल इस बजट को पेश किया गया और कुल मिला के सात हज़ार करोड़ पहले से ज़्यादा राशि उसमें उपलब्ध कराई गई। इसमें जो उम्मीदें, चाहे वो हमारा युवा वर्ग है, पानी बिजली का क्षेत्र है, जम्मू कश्मीर में होने वाली जो डेवलपमेंट है, चाहे वो मेडिकल कॉलेजेस हों, चाहे कोरोना के हमारे वॉरियर्स हों उनके लिए, हमारे गुज्जर बकरवाल समाज है उनके लिए, शिक्षा के क्षेत्र के लिए, सशक्तिकरण के लिए युवाओं की और महिलाओं की, हर और किसानों की खास करके, क्योंकि इसमें भेड़ पालन को लेकर के दूसरी हर चीज़ फील्ड को इसमें टच किया गया है।
जी।
हमें उम्मीद करनी चाहिए कि जम्मू कश्मीर में होने वाली जो डेवलपमेंट है, चाहे मेट्रो की एक जो बात करते हैं, और सबसे बड़ी जो बात है, नया जो डेवलपमेंट हुई है, डीडीसी बीडीसी के जो इलेक्शंस हैं, नया इंफ्रास्ट्रक्चर बनना है, तो लोगों को बहुत सी उम्मीदें थी। जो हमारे सिस्टम है उसको करने के लिए दो सौ रुपये का अलग से प्रावधान रखा गया है। यहाँ पे बहुत बड़ी बात है। मुझे लगता है हर क्षेत्र में इससे मजबूती आएगी और इस बजट को देखकर सभी को होंगे।
एक सवाल ये कि चाहे कोई चुनावी रैली हो या फिर यहाँ पे केंद्र नेतृत्व आता हो या फिर यहाँ से बाहर कोई जाता हो, एक ऐसा मुद्दा है नब्बे के दशक में कि कश्मीरी पंडित्स का पलायन कर दिया गया, आज उनको माइग्रेंट का एक तबका दिया गया जबकि वो वहीं के रहने वाले थे, उनके लिए भी यहाँ पर पुनर्वास की बात की गई, इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी के इलेक्शन मैनिफेस्टो में भी, चाहे वो केंद्र का मैनिफेस्टो हो चाहे राज्य का मैनिफेस्टो हो, उसमें दूसरा था। हम और हम इसके लिए कटिबद्ध हैं। जब दो उन्नीस सौ नब्बे में ये माइग्रेंट होकर के आए थे तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने पूरा उनका समर्थन भी किया था, उसको रहने के उनके पुनर्वास के लिए या उसके लिए बसाने के लिए बहुत से कार्य किए थे और लगातार हमारे अलग अलग राज्यों से उसके लिए एड भी आती रही। लेकिन आज तीस साल बीत जाने के बाद भी मुझे लगता है जो सरकारें रही उन्होंने इसके बारे में कोई चिंता नहीं की। और अब समय आ गया है कि जम्मू कश्मीर के हालात को देखते हुए, कश्मीर में भी अमन चैन पहले से फैला है और घाटी के लोग भी समझने लगे हैं कि कश्मीरी पंडितों के बिना वो अधूरे हैं। इसलिए दोनों तरफ से जो प्रयास है, प्रधानमंत्री ने ये अपने संसद में भी कहा था कि इनका पुनर्वास किया जाएगा और ये अच्छी बात है उनके लिए जितना प्रावधान करना ये अपने आप में मुझे लगता है कि आने वाले समय में जम्मू कश्मीर की दोबारा जिस प्रकार से हमारा एक डेमोग्राफी थी उसको ठीक करने में ये काम आएगा।
जब सरकार में थे आप, पीडीपी के साथ आपका गठबंधन था, तब महबूबा मुफ्ती ने सबसे अहम ये बात की थी कि इनको यहाँ पर पुनर्वास करना है, लेकिन कॉलोनीज़ बनाई जानी चाहिए और कॉलोनीज़ बना रहे हैं, तो वो काम अभी कहाँ तक पहुँचा है? अगर ये लोग पुनर्वास करके जाते क्या उसी कॉलोनीज़ में जाएंगे?
देखिए, शुरू शुरू में सुरक्षा सबसे पहले इसका अहम मुद्दा होगा और होना भी चाहिए।
जी। जी।
तो जो लोग पहले जिनको नौकरियों के माध्यम से वहाँ पर भेजा गया उनकी सुरक्षा बहुत ज़रूरी है। अब जो भी लोग जाएंगे पहले फेज़ मैनर्स में, तो सबसे पहले ज़रूरी है कि उनकी सुरक्षा, वो अपने आप को वहाँ पर सुरक्षित महसूस करें। और तो उसके लिए बड़ा ज़रूरी था कि ये कॉलोनीज़ का प्रावधान, मैं पिछले दिनों सड़क मार्ग से ये ये वापस आया था कश्मीर से, तो रास्ते में एक टोल है, उसकी राइट साइड पर वहाँ पर उसका कॉलोनीज़ का मैंने बाहर से ही देखा, उसकी कुछ स्नैप्स भी मैंने ली हुई हैं।
घाटी में।
तो इस तरह की अलग अलग जगह पर जिला वाइज कॉलोनीज़ बने, ये बड़ा ज़रूरी है।
आपसे एक सवाल करना चाहूँगी, लगातार विपक्ष हमलावर हो चुका है, वो रोज़गार की बात कर रहा है और कह रहे हैं कि जॉब दो मोदी सरकार, इस तरह की बातें हैं। इस बजट से कितना साधन जो है रोज़गार का खुलने वाला है, क्योंकि लगातार विपक्ष आप पर हमलावर है?
देखिए, नंबर एक, विपक्ष को लोग आजमा चुके हैं जम्मू कश्मीर में की हालत जो उन्होंने की है हम सब जानते हैं। नंबर एक, हमें उनसे सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
नंबर दो, जो भी नौकरियां पिछले सालों में सारी बेरोजगारी कहीं भारतीय जनता पार्टी के राज्य में नहीं आई है, ये हमें समझना होगा।
जी। जी।
ये पिछले किस प्रकार से इनके दौरान, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस रही हो, कांग्रेस रही हो या दूसरी सरकारें रही, आज सेक्रेटरीट में या लद्दाख लद्दाख की कितनी भागीदारी रही और इसके साथ ही जम्मू की कितनी भागीदारी रही, इसको हम समझ सकते हैं अलग अलग डिपार्टमेंट्स में। तो भारतीय जनता पार्टी का यही था कि सब लोगों को साथ में लेकर के जम्मू कश्मीर पहले लद्दाख हुआ करता था, सभी का समान डेवलपमेंट हो। और इसके साथ ये भी कहना चाहता हूँ, पचास हज़ार नौकरी का जो वादा किया गया था उसमें वो चीज़ें शुरू हो चुकी हैं।
जी।
और पीछे क्लास फोर्थ की भी ऐसी पोस्टें पोस्ट पोस्टें निकली थी।
नियुक्तियाँ निकली हैं।
इस प्रकार से इस वर्ष हमें उम्मीद करनी चाहिए जो पचास हज़ार का वादा किया गया था वो वो नौकरियां तो आएंगी ही।
जी।
इसके अलावा ये बड़ा महत्वपूर्ण है, हमारे जम्मू कश्मीर का युवा यहाँ पर इंडस्ट्री ना होने के कारण से, यहाँ पर कारपोरेटर सेक्टर ना होने के कारण से किसी भी क्लास फोर की नौकरी के पीछे भाग रहा था।
जी।
उस जो तरीके सिस्टम को चेंज करने की ज़रूरत है। आने वाले समय में यहाँ पर जब इंडस्ट्री आएगी वो जॉब लेने वाले नहीं बनेंगे, जॉब देने वाले बनेंगे। हमें
हमारे व्यूअर्स हैं, बहुत से लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं और लगातार मैं ये कोशिश कर रही हूँ कि भाजपा के तमाम उन नेताओं से बात करूँ जो सत्ता में रहे हैं। विपक्ष से सवाल नहीं किया जाता, सवाल सत्ता पक्ष से किया जाता है। अभी भी सवाल आ रहे हैं, अभी भी लोग कमेंट सेक्शन में ये पूछ रहे हैं सर डेली वेजर्स के लिए कुछ नहीं किया गया, आज भी भूख हड़ताल पर है, वो वादा कब तक निभाएंगे जो डीडीसी के मैनिफेस्टो में भी था।
मैं ये बहुत अहम मुद्दा है जम्मू कश्मीर के लिए।
जी।
मैं इनके सभी के ध्यान में लाना चाहता हूँ। नंबर एक, ये जो सारा धोखा किया ये कांग्रेस या नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकारों ने किया।
जी।
भारतीय जनता पार्टी उनको रेगुलराइज करने के लिए अपने हमने डीडीसी इलेक्शन में भी कहा था, पिछले इलेक्शन में भी कहा था और इसके लिए प्रयत्न भी हुए।
जी।
दो हज़ार अठारह में जब मैं विधानसभा का स्पीकर था तभी इस प्रकार की जो लिस्टें बनाने को कहा था, साठ हज़ार का जो आंकड़ा था, कुछ लोगों ने उसमें भी गलतियां करने की कोशिश की, वो रातों रात उस आंकड़े को एक लाख तक ले आए।
जी। हम्म।
तो उसके बाद सरकार टूटी, मैं नहीं कहता, लेकिन अभी भी जो केंद्र के ध्यान में ये बात है, पिछले बार मैं अपने वित्त मंत्री जी से मिला था, उनसे यही बात की थी कि फेज मैनर में, क्योंकि बीस बीस पच्चीस पच्चीस साल ऐसे लोग हैं, इनको सही लाभ उसका मिलना चाहिए।
रिटायर हो चुके हैं बहुत से।
उस वक्त जिन लोगों ने भी उनके साथ धोखा किया उस बातों में हम नहीं जाएंगे, लेकिन इनके साथ इंसाफ हो, ये भारतीय जनता पार्टी प्रयत्न करेगी। और मुझे उम्मीद है इस वर्ष भी फेज मैनर के कुछ लोगों की नियुक्ति यहाँ।
लेकिन इनको ये उम्मीद थी, मुझे अभी भी याद है तनवीर हुसैन अपने फेसबुक लाइव के ज़रिए बहुत से लोगों से जुड़ते हैं, वो उनके प्रधान हैं, वो लगातार ये कहते रहे कि डीडीसी में मैनिफेस्टो में हमारा जो नाम है वो आ चुका है, हमारा काम होगा, लेकिन उनको उम्मीद बजट से थी, बजट में उनका नाम क्यों नहीं आया?
देखिए, ये जो युवा मामले या दूसरे मामलों में ये पैसा आया है उसको उस क्षेत्र में लाया जा सकता है, नौकरियों के क्षेत्र में।
जी।
तो हमें उम्मीद करनी चाहिए कि इस विषय को लेकर के दोबारा एडमिनिस्ट्रेशन से बात होगी और ये भी उम्मीद है कि इस वर्ष इलेक्शन होंगे और जो ये कहने में मुझे कोई हर्ज नहीं है कि ब्यूरोक्रेसी में और चुनी हुई सरकारों में फ़र्क होता है, क्योंकि हम लोग लोगों के बीच में जाते हैं, लोगों के प्रति जवाबदेह हैं।
बिल्कुल।
अगर उन्होंने नहीं रखा तो हम उसको रखेंगे और ये वादा है। मैं आपके माध्यम से सभी लोगों को यहाँ पर कह रहा हूँ कि जल्द इसका उनका काम होने वाला है।
एक और सवाल है सर, Homegd है वो भी कहीं ना कहीं आप पर ही निर्भर है, आपकी सरकारों पर। आप लगातार ये गिनाएंगे, मैं जानती हूँ राजनीतिक दायरे से भी आप जुड़े हैं, आप गिनाएंगे कि पिछली सरकारों ने कुछ नहीं किया, लेकिन इस सरकार ने, या फिर मैं कहूँ आपकी पिछली सरकार रही और अभी उपराज्यपाल का शासन है, केंद्र में आप ही की सरकार है, Homegd को आपसे उम्मीदें हैं, Rehbare khel से जुड़े बच्चों को है, आपके साथ जो आपकी सेवा में तैनात एस पी ओज हैं उनको है, उनके लिए कोई आश्वासन देना चाहेंगे? क्योंकि लगातार अगर चुनाव है, आप तीन सौ सत्तर के बाद कह रहे हैं कि चुनावी प्रक्रिया शुरू हो रही है, यही लोग आपके वोटिंग सिस्टम में वोटर्स भी बनेंगे, तो आज उम्मीद आपसे कब तक हल होगा ये मसला?
आपकी जानकारी के लिए, ये लोग विपक्षी पार्टियों से तंग आ चुके हैं और जो लोगों ने धोखा दिया, इनको अगर उम्मीदें हैं तो भारतीय जनता पार्टी से हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
बिल्कुल। जी
भारतीय जनता पार्टी भी इनके साथ है। लेकिन इस फाइनेंशियल सिस्टम को ठीक करते करते कहीं ना कहीं समय भी लगता है।
जी जी।
लेकिन जब तक हम सरकार में नहीं हैं तब हमारी एडमिशन से यही मांग रहेगी, केंद्र के ध्यान में ये चीज़ें लाया जाएगा कि इनको फेज़ मैनर में किया जाए। तो आज भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर के बाहर ये धरने लगा करके बैठते हैं।
चलिए, ये ये तो मेरा एक बहुत ही महत्वपूर्ण और कॉमन क्वेश्चन रहता है, वहाँ पर क्यों धरने लगते हैं?
उनको उम्मीद है भारतीय जनता पार्टी से, तो मुझे लगता है कि उनकी उम्मीदों पर हम खरे उतरने का प्रयास करेंगे।
जी।
हंड्रेड परसेंट चीज़ें जायज़ नहीं होती, कुछ चीज़ों में समय लगता है, कुछ चीज़ों में पहले से जो इरेगुलरिटी से अनियमितता पाई जाती है।
जी। हम्म।
तो मान लो अब सी I S F या बी एस एफ का मसला है, मैं कल वाकई में ही मुझे थोड़ा सा ये भी लगा कि कुछ लोग तो उसमें से सीरियस हैं जिनके परिवार नहीं चलते होंगे, जिनके साथ मेडिकल जिनका कराया गया वो वेटिंग लिस्ट में रखे गए हैं। क्योंकि मैं एक महीने से कुछ अपने स्वास्थ्य के कारण से पीजीआई में दाखिल था, तो उसके कारण से अखबारों में सिर्फ खबरें पड़ी, लेकिन आज मुझे चिंता होती है कि कुछ लोग तो वहाँ पर सीरियस होकर के बैठे हैं जिनको वाकई में परिवार चलाने में मुश्किल हो रही है। कुछ ऐसे भी लोग हैं जो उस चीज़ का मजाक उड़ा रहे हैं। मुझे लगता है कि वो उनके लिए भी घातक हैं। किन लोगों ने उनको भेजा, किन लोगों ने वहाँ पर उनको बिठाया, लेकिन किन लोगों ने उनके साथ वादा किया, ये सरकार से हमारी कोशिश रहेगी कि जैसे बॉर्डर बटालियन या दूसरी बटालियन का वादा किया गया था उसमें कुछ लोगों को लगाया भी गया है, इनको भी वहाँ पर रेगुलाइज किया जाए, इनको भी नौकरियों में लाया जाए, ऐसी हमारी कोशिश रहेगी।
आखिरी सवाल करूंगी, महंगाई बहुत बढ़ रही है। चलिए, आपने कहा बेरोज़गारी की बात अब यहीं से कहीं ना कहीं समाप्त होगी क्योंकि यहाँ से सृजन होगा रोज़गार का। पेट्रोल डीजल के दाम भी बढ़ रहे हैं, विपक्ष आप पर लगातार हमले बोल रहा है, कुछ जवाब देना चाहेंगे? क्या अंतर्राष्ट्रीय बाजार में उथल पुथल है? क्योंकि लगातार आपकी तरफ से यही जो तर्क आते हैं।
बिल्कुल आपकी बात से मैं सहमत हूँ। पेट्रोल डीजल गैस महंगे हुए हैं और रोज़मर्रा की जो चीज़ें हैं इन चीज़ों से उस पर अफेक्ट होता है, इसमें मानने से कोई इनकार नहीं है।
जी। जी।
ये पेट्रोल के दाम एकदम से बढ़े हैं ऐसा भी नहीं है, क्योंकि कुछ जो कंट्रोल है वो कंपनीज के हाथ में है। मुझे याद है जब मैंने पहली बार गाड़ी ली थी एटीज़ में, तब पाँच रुपये कुछ पैसे पेट्रोल होता था, धीरे धीरे बढ़ते आज यहाँ तक पहुँचा है।
जी।
ये सारा भारतीय जनता पार्टी ने बढ़ा दिया ऐसा नहीं है। समय समय जो sixth pay commission, seventh pay commission, इस प्रकार से जब महंगाई बढ़ती है तो उन चीज़ों को, उन एम्प्लॉयज़ को उस प्रकार का समर्थन भी दिया जाता है। आज भी वही हालात है। वित्त मंत्री जी ने ये कहा है कि राज्य और केंद्र मिलकर के अगर विपक्ष हम पर सवाल उठाता है तो उनको भी अपने राज्यों में उस प्रकार का, क्योंकि टैक्स का एक जो भाग है वो भी उसमें है, तो अपने अपने राज्यों में करना चाहिए।
जी।
तो कोशिश तो यही रहेगी कि इसके बारे में केंद्र चिंतित भी है, क्योंकि मैंने पहले कहा पेट्रोल के कारण से आना जाना जो आवाजाही है उसमें भी असर करता है।
बहुत से लोग ये भी पूछ रहे हैं, सर से ये सवाल कीजिए कि मिनिमम वेजेस एक्ट कब तक लागू होगा, क्योंकि ये यूटी है, केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है और सबसे बड़ी उम्मीद आप लोगों ने यही जताई थी कि बेसिक सैलरी आपकी होगी, वो कब तक लागू होगा और कब उपराज्यपाल से इस मसले पर आप लोग मुलाकात करेंगे?
नहीं, समय समय पर ऐसे मुद्दों को लेकर के बातें होती हैं और मैं इनके साथ बिल्कुल सहमत हूँ कि मिनिमम वेजेस जिस प्रकार से आज परिवार चलाने की बात है, ये सौ रुपया दिहाड़ी है, डेढ़ सौ रुपये दिहाड़ी से नहीं चलता है। इसलिए मिनिमम वेजेस जो सरकार ने खुद तय किए हैं वो तो हर क्षेत्र में मिलने ही चाहिए, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो चाहे गवर्नमेंट सेक्टर हो। तो धीरे धीरे कुछ लोगों को, जैसे एस पी ओ के उसका केस था, थोड़े अठारह सौ रुपये तक भी वो काम करते हैं, आज उसको बढ़ाया गया है। इसी तरह से हर क्षेत्र में इस प्रकार से, और ख़ास करके जो लेबर डिपार्टमेंट है या दूसरा डिपार्टमेंट है, उनको भी कहना चाहिए कि वो अपने जो एक कर्तव्य है उसका निर्वाह करें। और जहाँ जहाँ भी प्राइवेट सेक्टर में भी और गवर्नमेंट को तो ये, क्योंकि सब कुछ गवर्नमेंट ने करना है, गवर्नमेंट को इस पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है मिनिमम वेजेस एक्ट पर।
अच्छा, जनता के लिए कुछ कहना चाहेंगे कि किस तरह की उम्मीदें अभी भी बंधी रहे आपके साथ? क्या जनता लगातार, अगर मैं कहूँ, सोशल मीडिया पर बहुत सवाल उठा रही है आप पर, कह रही है कि हम खुश नहीं हैं इन नीतियों से, आपने विकास, विश्वास और विकास की बात की थी, लेकिन हम अभी खुश नहीं हैं, जनता को कुछ उम्मीद की किरण देना चाहेंगे?
मैं जनता को ये कहना चाहता हूँ, ये जो लोग हमारे विरोध में बात करते हैं, आज यहाँ पर मेडिकल कॉलेजेस बने हैं, खाली घोषणा नहीं है, उस पर काम हुआ है तो ये भारतीय जनता पार्टी का काम है। आईआईटी, आईआईएम और एम्स का काम शुरू हुआ है तो ये भारतीय जनता पार्टी का काम है। रिंग रोड्स अगर बने हैं तो ये भारतीय जनता पार्टी का काम है। आठ हज़ार करोड़ रुपए के अगर पावर प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं जो भारतीय जनता पार्टी का काम है। पावर सेक्टर में इतनी बढ़ोतरी हुई है और ख़ास करके आने वाले वर्ष में 2019 में जब धारा 370 टूटी थी, ये इसी कारण से तोड़ी गई कि इरेगुलरिटीज़ होती थी। और इस वक्त, इस साल तीस हज़ार करोड़ रुपए की जो इन्वेस्टमेंट है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में है, चाहे वो कॉरपोरेट सेक्टर में है या इंडस्ट्री के लिए जो विशेष प्रावधान किए गए हैं, तो इसका लाभ भी लेना चाहिए। और एक वर्ष में सब ठीक हो जाएगा ऐसा नहीं है। और नौजवानों को आगे आना चाहिए, खास करके नौकरी के पीछे ना भागें, अपनी इंडस्ट्रीज़ लगाएं। और जहां भी आ, सरकार से भी अपील की जाती है सिंगल विंडो के माध्यम से आ, उनको ख़राब ना किया जाए, आ, वो उनके काम होने चाहिए ताकि वो जॉब देने वाले युवा बन सकें। जम्मू कश्मीर में इस प्रकार का हालात ही नहीं बनाया गया मिलिटेंसी के कारण से, और इंडस्ट्री को आने नहीं दिया गया, गया कॉरपोरेट सेक्टर को आने नहीं दिया गया। तीन सौ सत्तर इसमें एक बहुत बड़ी बाधा थी। उम्मीद करें कि आने वाले वर्ष जम्मू कश्मीर के लिए, युवा के लिए फिर से रोजगार पैदा करने वाले होंगे।
अच्छे दिन आएंगे।
बिल्कुल अच्छे दिन आ चुके हैं और इससे भी बढ़कर आने वाले।
चलिए, साफ तौर पर सर कह रहे हैं कि अच्छे दिन आ चुके हैं, लेकिन लगातार बहुत से लोग अभी भी प्रदर्शन कर रहे हैं। उम्मीद है कि प्रदर्शनों का सिलसिला खत्म होगा और जिस तरह से वादे व आश्वासन तमाम नेताओं के द्वारा किए गए थे वो पूरे हो। लेकिन हाँ, समय बीता है, आज डिफेंसिव मोड में नहीं है, बल्कि आज मान रहे हैं कि पेट्रोल डीजल महंगाई बढ़ी है। अच्छी बात है, एक नेता का कर्तव्य है कि अगर जनता के समक्ष आकर वो वादे करते हैं तो जो गलत हो रहा है जनता को, जिससे कहीं ना कहीं बहुत नुकसान हो रहा है, उसको मान भी रहे हैं। आप भी बने रहे हमारे साथ।